आदित्य क्लासेस एग्जाम गुरु चैनल में आप सबका स्वागत है। चालीसवां का पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं एवं मुद्दों से संबंधित कौन सा कथन असत्य है? चार ऑप्शन, पहला, दालचीनी की खेती, भांग की खेती, धूम्रपान मुक्त वाला भारत का प्रथम राज्य हिमाचल प्रदेश है। दूसरा, भारत की सबसे बड़े भूलभुलैया उद्यान व मियावाकी वन का उद्घाटन मध्य प्रदेश में हुआ। तीसरा, विश्व का प्रथम देश जो महिलाओं को मुफ्त सैनिटरी पैड उपलब्ध कराने के संबंध में कानून बनाने वाला देश स्कॉटलैंड है। तो इसमें से गलत असत्य हो जाएगा दूसरा, क्योंकि भारत की सबसे बड़े भूल भुलैया उद्यान व मियावाकी वन का उद्घाटन मध्य प्रदेश में नहीं बल्कि गुजरात में हुआ। अब आपको ये समझ में आने आने रहा होगा कि मियावाकी वन होता क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि जापान की एक नई टेक्निक है जिसके वैज्ञानिक डॉक्टर मियावाकी ने इसकी खोज किया था कि जो पेड़ पौधे, जो जंगल 30 वर्ष में तैयार होंगे उसको 3 साल में तैयार किया जा सकता है। उस तकनीकी को मियावाकी वन के नाम से जाना जाता है, जो भारत में जो है गुजरात में इसका उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रमुख व्यक्तित्व का कौन सा जोड़ा गलत है? चार ऑप्शन, मैक्सिको के राष्ट्रपति इंद्रेस मैनुअल लोपेस ओब्रेदोर हैं। दूसरा, ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी एल्बनीज हैं। तीसरा, इलाबेन भट्ट प्रसिद्ध गुजरात की सामाजिक कार्यकर्ता हैं। और चौथा, आर्यल कश्यप प्रसिद्ध संगीतकार हैं। तो इसमें से गलत आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा चौथा, क्योंकि आर्यल कश्यप प्रसिद्ध संगीतकार नहीं है, ये प्रसिद्ध गणितज्ञ हैं। याद रखिएगा, इनको पद्मश्री दिया गया था। याद रखिएगा, चारों वेदों को अंग्रेजी अंग्रेजी में इन्होंने अनुवाद किया था और 2021 में इनको पद्मश्री दिया गया था आर्यल कश्यप जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, खेल समाचार से संबंधित कौन सा जोड़ा गलत है? चार ऑप्शन, पहला जो है ऋतुराज गायकवाड़, एक ओवर में सात छक्के लगाने वाले। दूसरा सूर्य कुमार यादव, एक कैलेंडर वर्ष में टी ट्वेंटी में अंतर्राष्ट्रीय सर्वाधिक रन बनाने वाले प्रथम भारतीय खिलाड़ी। तीसरा अरुण कुमार मिश्रा, मुख्य भारतीय क्रिकेट कोच। और चौथा शरद कमल अंचल, 2022 की मेजर ध्यानचंद पुरस्कार प्राप्त करने वाले टेबल टेनिस खिलाड़ी। आंसर हो जाएगा इसमें गलत जोड़ा तीसरा हो जाएगा, क्योंकि याद रखिएगा अरुण कुमार मिश्र वर्तमान में मानवाधिकार आयोग के आठवें अध्यक्ष हैं। और मानव मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है ये कमेंट बॉक्स में आपको लिखकर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है, खिलाड़ियों से संबंधित कौन सा जोड़ा गलत है?
चार ऑप्शन, पहला है लक्ष्य सेन बैडमिंटन, दूसरा मीराबाई चानू धावक, तीसरा रवि दहिया कुश्ती और चौथा निखत जरीन मुक्केबाजी। आंसर हो जाएगा इसमें दूसरा, याद रखिएगा मीराबाई चानू जो है भारोत्तोलन है, ये धावक नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीटीपी का विस्तारित रूप क्या है? चार ऑप्शन, पहला डायरी टेक्स्ट प्रिंटिंग, दूसरा डेस्कटॉप पब्लिशिंग, तीसरा डेस्कटॉप प्रिंटिंग और चौथा डायरी टेक्स्ट पब्लिशिंग। तो आंसर हो जाएगा दूसरा डेस्कटॉप पब्लिशिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, विज्ञान के क्षेत्र में नवीनतम कौन सा जोड़ा गलत है? चार ऑप्शन, पहला विश्व का सबसे शक्तिशाली रॉकेट फाल्कन हैवी को स्पेस एक्स कंपनी ने लॉन्च किया। दूसरा, डीआरडीओ द्वारा भारतीय नौसेना द्वारा सोनार सिस्टम के लिए एक परीक्षण एवं मूल्यांकन सुविधा स्पेस एक्स शुरू की। तीसरा, भारत का पहला आई इन द स्काई उपग्रह है जो भारत में घुसपैठ और आतंकवाद विरोधी अभियानों में निगरानी करेगा। चौथा, वर्तमान में जापान का द्वारा निर्मित फ्रंटियर सुपर कंप्यूटर विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है। तो इन सभी में से चौथा आंसर गलत है क्योंकि फ्रंटियर कंप्यूटर जापान का नहीं अमेरिका का है और जापान का कौन सा है? फुकागु जो है जापान का है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा परीक्षण सीखने की क्षमता को जानने के लिए एक शिक्षक के लिए उपयुक्त होगा? चार ऑप्शन, पहला दार्शनिक परीक्षण, दूसरा व्यक्तित्व परीक्षण, तीसरा उपयुक्तता परीक्षण, चौथा कोई नहीं। आंसर हो जाएगा तीसरा उपयुक्तता परीक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल्यांकन की कौन सी विशेषता नहीं होती है? चार ऑप्शन, सूक्ष्मतम रूप, दूसरा विश्वसनीयता, तीसरा सरलता, चौथा वस्तुनिष्ठ रूप। आंसर हो जाएगा पहला सूक्ष्मतम रूप। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कारण के आधार पर शोध में सूचना और संचार प्रौद्योगिकी का अनुप्रयोग सर्वाधिक उपयोगी है? चार ऑप्शन, पहला शोध की लागत कम करने के लिए, दूसरा एकेडमिक अलंकरण हेतु, तीसरा शोध के प्रदत्तों की उपलब्धता के विस्तार हेतु और चौथा अंतःक्रिया के विकास हेतु। आंसर हो जाएगा तीसरा शोध के प्रदत्तों की उपलब्धता के विस्तार हेतु। Next question, doctor S Radhakrishnan की अध्यक्षता में 1948 में किस आयोग की स्थापना हुआ था? चार ऑप्शन, पहला है भारतीय विश्वविद्यालय संघ, दूसरा विश्वविद्यालय अनुदान समिति, तीसरा विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, चौथा विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग। तो याद रखिएगा आंसर हो जाएगा विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग। विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की स्थापना कब हुआ था? तो 1948 में। तो किसकी अध्यक्षता में? तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन की अध्यक्षता में। आप जानते होंगे तीसरा ऑप्शन है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना कब हुआ? 1956 में। कमेंट बॉक्स में बताइए इसके प्रथम अध्यक्ष कौन है। विश्वविद्यालय अनुदान समिति का स्थापना अगर पूछ दे तो 1945 लगाइएगा और भारतीय विश्वविद्यालय संघ पूछ दे तो 1925 लगाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रभावी शिक्षण सहायक सामग्री क्या होता है? चार ऑप्शन, रंग बिरंगी तथा देखने में अच्छी हो, दूसरा सभी ज्ञानेंद्रियों को सक्रिय करती हो, तीसरा सभी छात्रों को दिखाई देती हो, चौथा बनाने तथा प्रयोग करने में आसान हो। आंसर हो जाएगा सभी ज्ञानेंद्रियों को सक्रिय करती हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका संबंध वाईमैक्स से है? चार ऑप्शन, पहला जैव प्रौद्योगिकी, दूसरा अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, तीसरा मिसाइल प्रौद्योगिकी और चौथा संचार प्रौद्योगिकी। आंसर हो जाएगा संचार प्रौद्योगिकी। चौथा आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एंड्रॉइड क्या है? चार ऑप्शन, पहला ऑपरेटिंग सिस्टम, दूसरा इंटरफेस, तीसरा एप्लीकेशन, चौथा सॉफ्टवेयर। आंसर हो जाएगा पहला ऑपरेटिंग सिस्टम है एंड्रॉइड, जो मोबाइल में सबसे अधिक चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंटरनेट से संबंध संबंधित शब्द होस्ट का क्या अर्थ है? चार ऑप्शन, वह कंप्यूटर जो स्टैंड अलोन कंप्यूटर हो, दूसरा वह कंप्यूटर जो इंटरनेट से जुड़ा हो, तीसरा होस्ट द्वारा प्रयोग करने के लिए आरक्षित कंप्यूटर, चौथा कंप्यूटरों का बड़ा संग्रह। आंसर हो जाएगा दूसरा, वह कंप्यूटर जो इंटरनेट से जुड़ा हो उसे ही होस्ट कहा जाता है, इंटरनेट संबंधित शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन, योजना संबंधित कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? चार ऑप्शन, काशी यात्रा योजना कर्नाटक, दूसरा चारा बिजाई योजना हरियाणा, तीसरा दुग्ध मूल्य प्रोत्साहन योजना उत्तराखंड, चौथा मेरा घर मेरा नाम जो है योजना पश्चिम बंगाल। तो इसमें से सुमेलित नहीं है चौथा, याद रखिएगा मेरा घर मेरा नाम योजना पंजाब का है, पश्चिम बंगाल का नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुभवी टीम द्वारा uphesc का टेस्ट सीरीज शुरू किया गया है जीके जीएस पेपर के लिए, जो सिक्स यूनिट वाइज है, जिसके अभ्यास से आप अपने जीके जीएस के कॉन्सेप्ट को क्लियर करके अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट सीरीज को लेते हैं तो आपको फ्री में मिलेगा सभी यूनिट के मॉडल पेपर, सौ से अधिक हैं।
और सभी यूनिट के पीडीएफ नोट्स हिंदी और इंग्लिश में 50 plus grouping test, 20 plus unit wise test, 58 plus PDF five test और 2014 से 21 तक सालवर्ट पेपर है। इसके लिए आपको नई जानकारी के लिए टेलीग्राम ग्रुप पर आप जुड़ सकते हैं।
टेलीग्राम लिंक है आदित्य क्लासेस एग्जाम गुरु। निःशुल्क सभी वीडियो एवं परीक्षा संबंधी जानकारी के लिए जुड़े टेलीग्राम ग्रुप से या अपने मोबाइल से स्कैन कर।
दिवस संबंधित जोड़ा कौन सा सुमेलित नहीं है? चार ऑप्शन, पहला विश्व मानवाधिकार दिवस 28 सितंबर, दूसरा विश्व नोबेल पुरस्कार दिवस 10 दिसंबर, तीसरा विश्व जैव विविधता दिवस 22 मई और चौथा विश्व चाय दिवस 21 मई। तो इसमें से आंसर हो जाएगा पहला, याद रखिएगा विश्व मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को ये भी मनाया जाता है और नोबेल पुरस्कार भी 10 दिसंबर को ही दिया जाता है। वैसे मानवाधिकार आयोग की स्थापना भारत में 28 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को हुआ था, ये सही है, लेकिन मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को ही मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस संस्था की जिम्मेदारी पर्यावरण संबंधित कार्यों की है? आपको बताना है चार ऑप्शन, पहला आईयूसीएन, दूसरा यूएनडीपी, तीसरा यूएनईपी और चौथा यूएनओ। नाम से क्लियर हो जाएगा आपका, आप देख रहे होंगे आंसर हो जाएगा तीसरा यूएनईपी। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ है और किस महाद्वीप में पड़ता है। चार ऑप्शन। भारत, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम जैविक राज्य व केंद्र शासित राज्यों का जोड़ा सही है। चार ऑप्शन, सिक्किम व मध्य प्रदेश, दूसरा लक्षद्वीप व सिक्किम, तीसरा सिक्किम व लक्षद्वीप, चौथा सिक्किम व अरुणाचल प्रदेश। आंसर हो जाएगा सिक्किम और लक्षद्वीप। याद रखिएगा, अगर आपके एग्जाम में पूछे कि भारत का प्रथम जैविक राज्य का नाम बताइए तो सिक्किम लगाइएगा। आपके एग्जाम में पूछे कि भारत के प्रथम जैविक राज्य केंद्र शासित प्रदेश का नाम बताइए तो आप क्या लगाएंगे? लक्षद्वीप लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का प्रथम तैरता हुआ park Keibul Lamjao national park कहाँ स्थित है? चार ऑप्शन, पहला भारत के पश्चिमी तट में, दूसरा भारत के पूर्वी तट में, तीसरा भारत के पूर्वोत्तर राज्य तट में और चौथा भारत के दक्षिणी तट में। तो आंसर हो जाएगा तीसरा भारत के पूर्वोत्तर राज्य में। Next question, the South Asia University निम्न में से कहाँ है? चार ऑप्शन, पहला जकार्ता, दूसरा काठमांडू, तीसरा ढाका और चौथा नई दिल्ली। तो याद रखिएगा आंसर होगा चौथा New Delhi. The South Asia University कहाँ है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी घटना एक प्राकृतिक खतरा नहीं है? चार ऑप्शन, दावाग्नि, दूसरा बाढ़, तीसरा भूस्खलन और चौथा रासायनिक प्रदूषण। तो याद रखिएगा आंसर होगा चौथा रासायनिक प्रदूषण। नेक्स्ट क्वेश्चन, जलाल के नाम से किसे जाना जाता था?
चार ऑप्शन, पहला रामतनु पांडे, दूसरा अकबर, तीसरा रामबोला, चौथा जौना खां। तो याद रखिएगा जलाल के नाम से जो है अकबर को जाना जाता था और रामबोला तुलसी जी का नाम था। जौना खां किसका नाम था? मोहम्मद बिन तुगलक का नाम जौना खां था, जिसकी याद में जौनपुर शहर को बसाया गया। और आपको बताना है कि जो है रामतनु पांडे किसका नाम था, जो अक्सर इनकी कहानियां सुना करते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ सतासी कनाडा में कौन सा सम्मेलन हुआ था? चार ऑप्शन, पहला मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, दूसरा रामसर सम्मेलन, तीसरा क्योटो प्रोटोकॉल और चौथा कार्टाजेना प्रोटोकॉल। आंसर हो जाएगा इसमें से पहला कि उन्नीस सौ सतासी में कनाडा में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन से ग्रह को जैव हस्ताक्षर के नाम से जाना जाता है? चार ऑप्शन, पहला शुक्र, दूसरा पृथ्वी, तीसरा मंगल और चौथा बृहस्पति। आंसर हो जाएगा मंगल। याद रखिएगा बायोसिग्नेचर या जैव हस्ताक्षर मंगल ग्रह को कहा जाता है और कहा जाता है कि मंगल ग्रह पर जो है इंसान है, ये संभव है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जोड़ा गलत है? चार ऑप्शन, दादा भाई नौरोजी तीन बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने। दूसरा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की तीन महिला अध्यक्ष जो है बनी, उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले बनी। तीसरा है महात्मा गांधी दो बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। और चौथा है मौलाना अबुल कलाम आजाद सबसे अधिक दिनों तक रहने वाले अध्यक्ष थे। तो आंसर हो जाएगा तीसरा, यही गलत है। महात्मा गांधी सिर्फ एक बार अध्यक्ष बने थे। आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है ये, तो आप बताइए महात्मा गांधी किस अधिवेशन में और किस सन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, द पुस्तक इंडियन स्टोरी के लेखक हैं। चार ऑप्शन, पहला देख रहे होंगे रवि शास्त्री और दूसरा बिमल जलान, तीसरा सलमान खुर्शीद और चौथा स्मृति ईरानी। तो याद रखिएगा द इंडियन स्टोरी के लेखक बिमल जलान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में मूल अधिकार वर्णन है। चार ऑप्शन, अनुच्छेद 12 से 35 में, दूसरा अनुच्छेद 12 से 36 में, तीसरा अनुच्छेद 12 से 37 में, चौथा अनुच्छेद 12 से 38 में। आंसर हो जाएगा पहला अनुच्छेद 12 से 35 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में ईख कितने माह में परिपक्व होता है? चार ऑप्शन, पहला पाँच माह में, दूसरा तीन माह में, तीसरा सात माह में, चौथा बारह माह में। तो आंसर हो जाएगा चौथा बारह माह में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश से उत्तर प्रदेश के कितने जिले स्पर्श करते हैं? चार ऑप्शन, दो जिला, दूसरा छह जिला, तीसरा सात जिला, चौथा ऑप्शन ग्यारह जिला। आंसर हो जाएगा ग्यारह जिला।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान भारत में सबसे अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है, पहला पानी से, दूसरा परमाणु से, तीसरा कोयला से, चौथा हवा से। आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा, तीसरा कोयला से वर्तमान में सबसे अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है, जिसे तापीय ऊर्जा के नाम से जाना जाता है। वीडियो अच्छा लगे लाइक जरूर करिए, जो लोग अभी तक सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लीजिए और पॉसिबल हो तो इसे शेयर भी करिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।
अनुभवी टीम द्वारा uphesc का टेस्ट सीरीज शुरू किया गया है जीके जीएस पेपर के लिए, जो सिक्स यूनिट वाइज है, जिसके अभ्यास से आप अपने जीके जीएस के कॉन्सेप्ट को क्लियर करके अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट सीरीज को लेते हैं तो आपको फ्री में मिलेगा सभी यूनिट के मॉडल पेपर, सौ से अधिक हैं, और सभी यूनिट के पीडीएफ नोट्स हिंदी और इंग्लिश में 50 plus grouping test, 20 plus unit wise test, 58 plus PDF five test और 2014 से 21 तक साल्वर्ड पेपर है। इसके लिए आपको नई जानकारी के लिए टेलीग्राम ग्रुप पर आप जुड़ सकते हैं।
टेलीग्राम लिंक है आदित्य क्लासेस एग्जाम गुरु। निःशुल्क सभी वीडियो एवं परीक्षा संबंधी जानकारी के लिए जुड़े टेलीग्राम ग्रुप से या अपने मोबाइल से स्कैन करके।